समाजवादी पार्टी के विधायक अबुहासिम आजमी के बेटे फरहान आजमी के बयान पर बवाल मच गया है CAA NRC NPR का विरोध करते हुए फरहान आजमी ने शिवसेना परमुख उधव ठाकरे का सम्मान करता हूँ ऐसा कहा और उधव ठाकरे अगर साथ मार्च को अजोध्या जाकर राम मंदिर बनाएंगे तो मैं भी उनके साथ जाऊंगा और CM उधव ठाकरे मंदिर बनाएंगे और हम वहाँ पर बाबरी मस्जिद बनाएंगे अब इस बयान पर सियासी गल्यारों में हलचल तेज हो गई है साथ मार्च को CM उधव ठाकरे सव दिन की महराश्ट की सरकार के पूरे होने पर अजोध्या जा रहे हैं रामलला के दर्शन करने के लिए फरान आजमी ने कहा कि अबुहासिम आजमी मेरे पिता है सपा के सदस्य और महाविकास अगारी को मैं आमंतरित करता हूँ कि वो मेरा साथ दें क्या कहा है फरान आजमी ने सुनिये मैं प्रॉब्लम इस मिस्टर उदव ठाकरे जी मैं बहुत जादा उनकी इज़त करता हूँ और मैं समझता हूँ शिवसेना में वाकई में अगर कोई इज़त देने के लाएक है तो उदव ठाकरे जी है इनको इज़त देनी चाहिए क्योंकि वह अभी तक कभी भी उन्होंने कुछ कहा ही नहीं नेवर हैज ही रन अगाव्मेंट और मैं आज यहां से यह मांग करता हूँ कि अगर और चेतावनी भी देता हूँ इसको दंकी जो भी समझना चाहे समझ सकते हैं लेकिन मैं बहुत ही विनमृता के साथ में के कि मैं साथ तारीक को मार्च साथ मार्च को आयोध्या जाने वाला हूँ ऑगा तुम में भी जाओंगा उनकी साथ कि अगर उद्दाव ठाकरे जी ने अयोध्या का टिकेट निकाला तो हम लोग यहां से पैदल निकलेंगे अयोध्या के लिए और हम लोग साथ चाहेंगे लेकिन एक कंडिशन होगा कि वो राममंद्री का निर्मान करेंगे हम बाबरी मज़ुद का निर्मान करेंगे वहीं मामने को तूल पकड़ता देख अबुहासिम आजमी ने अपने बेटे फरहान के बयान को गरत बताया है सुप्रीम कोट का फैसला राम जन भूमी पर हो चुका है अबुहासिम आजमी ने कहा कि फरहान ने जो बयान दिया है वहाँ जाकर बाबरी मस्ज़ुद मैं उसका कंड़म करता हुँ सुनि अभूहासिम आजमी ने क्या कहा है पर दो यह वह बिल्कुर से कंडम गरता हूं यह उनका अपना इस्टेटमेंट है। समाजवादी पाड़ी कोई लेना देना नहीं है। बहराल राम मंदिर के मुद्धे पर सुप्रीम कोट का फैसला तो आ चुका है। मगर वहीं फरहान के बयान के बाद राजनीतिक गलियारों में हलचल तेज हो गई थी। मगर अब ऐसे में अबुआ हसिमाजमी ने अपने बेटे फरहान के बयान को गलत बताया है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहें प्रहाट टाइम से। ताजा तकिन खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बिल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।